साप, सोशल मीडिया वालों ने तो हमारी बैंड बजा रखी है, अब तो खर्चा पानी भी बंद हो गया है हाँ, पता ही नी चलता, कब कौन कहां से हमारी वीडियो बना ले हाँ, पता चलता है न साप, जब हमारी वीडियो लोग हमें बेशते हैं हाँ, साप, सुबह से डाल खाईए, कोई मुर्गा नहीं मिला वे, ठेक, आगया मुर्गा रोक, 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 रोक जी, क्या चाहिए, एक पीजा और दो कोल्टिंग दे दे हाँ, यार मेरी गारी क्यों रोकी है, ड्राइविंग लाइसेंस चेक कर आओ, ड्राइविंग लाइसेंस चेक करने का इखत्यार आपके पास है, आप, हाँ, हाँ तो, क्या बोला तुने, मैंने पहले भी कहा, कि सको हशाम जी साप जब घी औंगली से ना निकले तो साब फर पिर औंगली टेड़ी करनी पड़ती है अबे तेहरी गाडी के शीशे भी कालें पता है इसकी कितनी सजा है मेरी तो गाडी के शीशे कालें तुम लोगों की तो वेत चौवाली से इस पे अबे दफा दफा दूर जांते हो मैं कौन हूँ कौन एबे तू लाइर आई हब अबे तो शकल से ही जूटा लगता है अबे वो वह लायर नहीं लाइर अरे अरे सर वो काले कोट वाले जी हाँ काले कोट वाला साफ आप जाए साफ जाए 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 अबे, मरवाद हächstा तूने तुझे ये नि पता? मैंने क्या किया? अबे, तुझे फरक नि पता? लायर जूटे को बोलते हैं और लायर वकील को बोलते हैं काले कोट वाले को साब, शकल से वो वकील कम और जूटा जादा लग रहाता अबे, वो तो मैं कल फिलिम देख रहा था, अपनी बीबी के साथ, उसमें लायर वकील को बोलते हैं, नहीं तो मैं भी तेरी तरह जूटा ही समझा था, साब उदे को दूसरा शिकार, देख के, कहिए उससे बड़ी फिलिम ना हो, साइट प्याओ, साइट प्याओ, साइट प् यह सर जरूर चेक करें, आप हमारी इफादत के लिए तो खड़ें, साब, मनशियाद की खेप पकड़ी गई, मुकबर की खबर पकी ती, सारी, यह मेरी नहीं है, जेब तेरी है, और पुडिया किसी और की, सारी, आपके बंदे ने मेरी जेब में डाली है, मुझे फसाने के यह मेरी नहीं है, अब है, दो पढ़ेंगे ना कंपड़ी पे, फरफर बोलने लगेगा, उल्टा चोर कुतवाल को डाटे, मनशियाद की खेप पकड़ी गई है, और इल्जाम हम पुलिस वालों पे लगा दिया, वारे वा, होशियार समझता है अपने आपको क्या, सार्म मै मैंने आज तक किसी खिसम को कोई नशा नहीं किया, यह मनशियाद तो बहुत दूर की बात है, यह मेरी नहीं है, बैटा तू फस्तो चुका है, यह बता, मामला यहाई खतम करें, या फिर धाने चल कर, क्या मतलब साथ मैं समझा नहीं है, लो भाई, अब तुझे मतलब भी स समझाना पड़ेगा, हशाम, जी साब, वो जो पिछले अपते मनिशयात की खे पकड़ी थी, कितने किलो की थी, साब साथ किलो की थी और असला भी था, उन बंदों को हमने इतने में छोड़ा, आप पूरे दस लाग रुपे लेके छोड़ा था, उनकी जगा, अब किसी को त अपनी सारी मनिशयात का केस डार रहे हैं, अब ये तेरे हाथ में, कि अपनी इज़त काईम रख, या फिर ठाने चल कर, अपने आपको भी जलील करवा, और अपने घरवालों को भी, क्या इज़त रह जाएगी, जब सुबही सुबह तेरी खबर छपेगी, मनिशयात की करें, एक बेगुणा इनसान को इस तरह से बसारें, अरे बेगुणा ही तो पत्ते हैं, कसूर वार तो हमारे हटे ही नहीं आते, ये बता, मामला यह ही खत्म करें, या फिर ठाने चल कर, अब जब ठाने चल कर, क्या, अभे तेरा दिमागा तो ठीक है, तुझे मताख लग र वनीश्यात की खेप और असला पकड़ाएं नए-ढिये सचो साफ आएं हमारे नमबर भी बजाएंगे और हमारी वरदी पे फूल भी लग जाएंगे दलती हो गई साफ खड़े हो माप कर दे हमारे कर दे हमारे चाहे अरे चोटे चोटे बिच्चे हैं साफ गलती तुम्हारी नहीं गलती हम अफसरान किये तो अखुद तो ठंडे कमरे में बैठे रहते हैं और तुम लोगों खड़ा कर देते हैं नाके पे अवाम की हिफाज़त के लिए और बैचारी अवाम तुम्हें देखके अपना रस्ते ही बतल लेती हैं और अगर कोई अवाम तुम्हारे हते लग जाए तो इसके साथ वही करते हो जो तुमने मेरे साथ किया आज मेरी जगा कोई आम बंदा होता तो उस पर इतनी सारी मनशात का केस डाल देते तो कभी सोचें कभी सोचें जिससे तुम रोक रही हो वो अपने बाल बचों का पेट कैसे पाल रहा है कभी सोचें उसे कितनी तकलीफ के बात ठर्खाम भी और तुम जैसे लोग उने ट्रा कर मुझ खोलकर उससे सारे पैसे चीन लेते हिए तुम्लों जानते हो तुम्में और डाफू में फर्क इते हैं कि वो ये फर्दी नहीं पहनते हैं और तुम जैसी काली भेड़ों की वज़ासी ये इदारा बदनाम है और इस इदारे में काम करने वाला इमान का स्पाही और अफसरान बदनाम है जब तक इस तरह आला अफसरान सादा लवास में तुम लोगों के निगरानी नहीं करेंगे न तब तक ये इदारा ठीक नहीं होगा चाहे जितना मर्जिक कानून बना लिया जाए